Welcome to the last topic of daily scan, जहां पर हम Greenhouse Gas Bulletin की बात करेंगे। तो वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, जो यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज्ड बॉडी है इन्वायरमेंट और एटमॉस्फेयर क्लाइमेट को स्टडी करने वाले, वो एनुअली एक Greenhouse Gas Bulletin release करता है। अभी जो बुलेटिन रिलीज हुआ है 2023 में, this is the nineteenth bulletin और ये 2022 के डेटा को बताता है। अब इस डेटा में बहुत क्लियरली बताया गया है कि जो Greenhouse गैसेस हैं वो एक ऑल टाइम हाई तक पहुंच चुके हैं। ठीक है, अब इसी में यदि अपन बात करते हैं तो ये तीन मेज, मेजर गैसेस की बात करता है जो सबसे ज्यादा Greenhouse गैस और क्लाइमेट चेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। सबसे पहला है carbon dioxide, दूसरा है methane और चौथा है nitrous oxide. ये तीन मेजर गैस की बात करता है। बोला गया है कि all the three have raised to an all time high, इनका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा सबका प्री इंडस्ट्रियल लेवल करा है। अब प्री इंडस्ट्रियल लेवल माना जाता है, इसके बाद से इंसानों की वजह से ह्यूमन इन्फ्लुएंस लगातार बढ़ गया है और जो भी मेजर चेंजेस आए हैं वो इसी के बाद नोटिस किए जाते हैं। 1750 के बाद का जो टाइम पीरियड है उससे चेंजेस को मेजर किया जाता है। 1750 को नॉर्मली बेस ईयर लिया जाता है, उसके बाद करस्पॉन्डिंग चेंजेस नोट किए गए हैं। अब होगा क्या, Greenhouse गैस का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है। इसका सीधा-सीधा मतलब ये है कि ये जो Greenhouse गैसेस हीट ऑब्जॉर्व करेंगी तो हीट ट्रैप्ड जो है वो लगातार बढ़ेगा। इसकी वजह से क्या होगा कि टेम्परेचर ऑफ द सरफेस बढ़ेगा और इसकी वजह से बहुत सारे इंपैक्ट होंगे जिसे अपन ब्रॉडली क्लाइमेट चेंज कहते हैं। तो अब इस रिपोर्ट को और ज्यादा अपन डिटेल में समझें तो 2022 में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन 400 प्लस 2001 में ही पार, अ, 2021 में ही पार कर गया था, पार्ट्स पर मिलियन पार कर गया था और अभी 418 पार्ट्स पर मिलियन है। यही कॉन्सेंट्रेशन ऑफ methane 1923 ppb है पार्ट्स पर बिलियन और nitrous oxide का 330 प्लस हो चुका है। ध्यान रखिएगा पार्ट्स पर मिलियन और पार्ट्स पर बिलियन, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ CO2 एटमॉस्फेयर में ज्यादा है, यही डिफरेंस है। अब यदि अपन इनको आसान से समझें तो दो चीजें हैं। सबसे पहले बोली गई है कि carbon dioxide जो है ग्लोबल वार्मिंग के लिए और क्लाइमेट चेंज के लिए सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है। तो approximately two third of the impact जो है वो carbon dioxide एकमात्र गैस उसके कारण कॉज करता है। इसके बाद methane जो है 16% और N2O 7% के लिए का रिस्पॉन्सिबल है। ये समझना क्यों जरूरी है, क्योंकि ये हमारा दिखा रहा है पॉल्यूशन का आउटपुट।
और इससे हमें ये भी पता चलता है कि मेजर सोर्स क्या है, क्योंकि CO2 एक पर्टिकुलर सोर्स से आएगा, methane अलग, यूनाइटेड भी कई तरफ कंबाइंड भी आता है, बट सोर्स की अंडरस्टैंडिंग हमें इससे पता चलती है। इसी सोर्स से हम पॉलिसी फ्रेमवर्क बनाएंगे जो पॉलिसी फ्रेमवर्क पॉल्यूशन कंट्रोल में हेल्प करेगा। हालांकि WMO ने ही क्लियरली बोला है कि भैया बहुत समय से बात हो गई, बहुत सारी रिपोर्ट आ गई और अब it is the high time कि अब एक्शन लेने की जरूरत है, अब इसे और डिले नहीं किया जा सकता। ये बार-बार बोला गया है। क्यों डिले नहीं किया जा सकता, आप इस बात को समझो, क्योंकि CO2 का लाइफ टाइम, यदि अपन लाइफ पीरियड देखें, ये कितने टाइम तक एटमॉस्फेयर में रहती है, ठीक है, तो वो बहुत सालों तक रहती है। मतलब कि यदि एज ऑफ नाउ 2023 में सारा का सारा CO2 का प्रोडक्शन एटमॉस्फेयर में जीरो हो जाए, no new production is made, तो भी क्या होगा, जो एग्जिस्टिंग CO2 है वो कई सालों तक, 100 से ज्यादा सालों तक एटमॉस्फेयर में रहेगी और वो लगातार हीट को ऑब्जर्व करते, अब्जॉर्ब करते रहेगी और इसकी वजह से लगातार टेम्परेचर बढ़ते रहेगा। सो इवन दो आज की डेट में अपन बंद कर दें तो भी टेम्परेचर तो राइज होगा, यही वार्निंग WMO ने बोली है। ठीक है, it will persist for several decades. इसके कंपैरिजन में methane जो है कुछ कम सालों तक एटमॉस्फेयर में रहता है, तो ये बस 10 ही साल तक रहता है ऑन एन एवरेज, बट इनकी जो, इसकी जो पोटेंसी है वो ज्यादा है। अब इसको कैसे समझा जाता है, उसके लिए एक टर्म होता है ग्रीन वार्मिंग पोटेंशियल, मतलब कि कितना ज्यादा ये ग्रीन हाउस या ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, किस हद तक। अब ये दो फैक्टर पे डिपेंड करेगा, सबसे ज्यादा कि ये कितने देर तक, कितने समय तक, कितने सालों तक ये एटमॉस्फेयर में रहेगा, और दूसरा यदि ये एटमॉस्फेयर में है तो एक टन ऑफ गैस कितनी ज्यादा हीट को अब्जॉर्ब करेगी, यही दो फैक्टर पे तो डिपेंड करेगा, राइट। तो यदि अपन इन दोनों फैक्टर पे देखें तो इन दोनों फैक्टर के बेसिस पर GWP, global warming potential को डिफाइन किया गया है। अब इसमें अपन देखें तो सबसे पहला है CO2, carbon dioxide, जो 50 से 200 साल तक एटमॉस्फेयर में रहता है। फॉर द स्टैंडर्ड कंपैरिजन इसकी जो पोटेंशियल है उसको 1 माना गया है। हालांकि ये साल बहुत ज्यादा रहता है, लेकिन the amount of heat that it absorbs वो कम होती है। इस मतलब कि मान लो ये एक्स यूनिट अब्जॉर्ब कर रहा है और लेट्स से 100 ईयर जितने समय वो रह रहा है, तो जो आंसर आया उसको 1 यूनिट अपन ने मान लिया। अब बाकी सारी गैसेस इस 1 यूनिट से कितना ज्यादा या कम है उसको कंपेयर करता है ग्रीन ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल। जैसे कि methane टाइम कम रहता है, 10 साल के आसपास रहता है, लेकिन उसके बाद भी 21 टाइम ज्यादा ऑब्जर्व करता है। मतलब कि पर ton of methane that is in atmosphere वो ज्यादा हीट को ऑब्जर्व करता है। और ज्यादा यदि अपन देखें एनटीओ, एन टू ओ 100 साल करीब रहता है, 310 बहुत ज्यादा ऑब्जर्व करता है। पीएफसीज और एचएफसीज को देखेंगे तो ये और ज्यादा ऑब्जर्व करता है एनर्जी को, हीट को। इस वजह से ये ज्यादा हद तक ग्लोबल वार्मिंग कॉज करने के लिए इन ये ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होंगे। बट क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ CO2 सबसे ज्यादा है एटमॉस्फेयर में, इस वजह से CO2 remains the most potent factor. जो अपन ने देखा 2/3 करीब जो ग्लोबल वार्मिंग कॉज हुई है वो carbon dioxide की वजह से कॉज हुई है। अब इसी से रिलेटेड एक प्रीलिम्स में कई बार क्वेश्चन आता है, तो मैं आपको एक कर्व बता रहा हूं, वो है Keeling Curve. Keeling Curve क्या होता है? On the Y axis can you see that यहाँ CO2 का कॉन्सेंट्रेशन है पीपीएम में, and on the X axis यहाँ पर टाइमलाइन दे रखा है। तो समय के साथ CO2 का कॉन्सेंट्रेशन कैसे वेरी कर रहा है, इसे एक यूएस के साइंटिस्ट थे जिनका नाम चार्ल्स कीलिंग था, उन्होंने मेजर करना स्टार्ट किया। जब उन्होंने मेजर किया तो उन्होंने पाया कि CO2 का कॉन्सेंट्रेशन लगातार बढ़ रहा है। तो उन्होंने एक ऑब्जर्वेटरी सेटअप की थी जो हवाई में यूएस में थी, जिसका नाम है मौना लाओ ऑब्जर्वेटरी। उसी समय से अभी तक ये ऑब्जर्वेटरी मेंटेन्ड है और अभी तक लगातार ये हर साल हर समय ऑब्जर्वेशन रियल टाइम बेसिस में लेते रह रही है। इसी वजह से इसको बोला गया है Keeling Curve on the name of the scientists जिस, जिन्होंने ये स्टार्ट किया था। अब थोड़ा सा डब्ल्यूएमओ की बात कर लेते हैं जल्दी से। It is a specialised agency of United Nations, ठीक है। एटमॉस्फेयर को स्टडी करता है, एटमॉस्फेयर से रिलेटेड फिनोमिना है उसको भी स्टडी करता है। जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। इनके जो मेजर प्रोग्राम्स हैं इसको जरूर ध्यान से देख लीजिएगा, क्योंकि upsc कई बार ये प्रोग्राम्स का नाम लिख के इधर उधर जगल करके खेलते रहता है। तो world weather watch, world climate programme, atmospheric research and environment programme कौन करता है? डब्ल्यूएमओ, ठीक है। ब्रीफली पता होना चाहिए, बहुत ज्यादा इसमें अपन दिमाग नहीं लगाएँगे। So this was a short topic, that's all for now, thank you, have a nice day.